Welcome friends, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है हमारे चैनल पे। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं salaar फिल्म के बारे में, जहां पर आज जो है फिल्म के मेकर्स ने इस फिल्म की नई रिलीज डेट को जो है ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है। हालांकि रिलीज डेट अपने आप में कोई बहुत सरप्राइजिंग है नहीं, इसी डेट पर जो है काफी दिनों से चर्चाएं चल रही थी। जी हां दोस्तों, फिल्म salaar इसी साल आ रही है। दिसंबर 22 तारीख 2023 को जो है इस फिल्म को वर्ल्ड वाइड रिलीज करवाया जाएगा। इस चीज को अनाउंस करते हुए salaar फिल्म के मेकर्स ने एक नया पोस्टर भी जारी किया है और पोस्टर मैं कहूंगा कि काफी बेहतरीन निकल के आया है। अब तक salaar फिल्म के जितने भी पोस्टर्स हमने देखे हैं उसमें से अगर किसी पोस्टर के अंदर मैं कहूं तो prabhas की आंखों में वो गुस्सा, वो इंटेंसिटी हमें नजर आ रही है, तो वो इस नए पोस्टर के अंदर ही है। खून से लथपथ prabhas का ये पोस्टर जो है कहीं ना कहीं फिल्म के अंदर एक नेक्स्ट लेवल वायलेंस की जो है गारंटी दे रहा है। अब अगर बात करें इस डेट की तो आप सभी को पता ही होगा कि इसी डेट पर जो है already Shahrukh Khan starrer film यानी कि dunki जो है अनाउंस हो चुकी है। तो अब ये मान लेना चाहिए कि ये ऑफिशियली कंफर्म हो चुका है कि इस साल का सबसे बड़ा क्लैश जो है हमें 22 दिसंबर को देखने को मिलने जा रहा है। हालांकि एक बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से आ, ये क्लैश कोई बहुत अच्छी बात है नहीं, क्योंकि स्क्रीन्स जो है यहां पर बढ़ जाएंगे। अब देखना इंटरेस्टिंग होगा कि किसको वर्ल्ड वाइड जो है सबसे बड़ा रिलीज मिलता है, क्योंकि ओवरसीज की अगर हम बात करें तो वहां पर शाहरुख खान का एक अलग ही अपना दबदबा है, तो वहां पर देखना इंटरेस्टिंग होगा। क्योंकि आपको अगर पता हो तो जब ये फिल्म salaar सोलो रिलीज होने वाली थी तब जो है salaar को बहुत ही एक बड़ा रिलीज मिलने वाला था। इतना बड़ा रिलीज होता जितना बड़ा रिलीज आज तक इंडिया में किसी भी फिल्म को जो है नहीं मिला था। पर अब क्योंकि ये फिल्म क्लैश करेगी, स्क्रीन्स जो है बढ़ जाएंगे, आईमैक्स स्क्रीन्स जो है बढ़ जाएंगे, क्योंकि उसी बीच में जो है एक्वामैन भी आ जाएगी, तो वो जो रिलीज पहले salaar को मिलने वाला था वो अब शायद उस तरीके का रिलीज नहीं मिलेगा। बट फिर भी मेकर्स कहीं ना कहीं पूरी कोशिश करेंगे फिल्म को बड़ी से बड़ी रिलीज दिलाने की। और अगर रिलीज छोटा हो जाता है तो जाहिर सी बात है कि जो प्री रिलीज बिजनेस हुआ है, इसका थिएट्रिकल बिजनेस हुआ है ओवरसीज का, वो भी जो है कहीं ना कहीं घट जाएगा। वहां पर भी जो है मैंने सुना है कि जो बायर्स हैं वो जो है रेट कम करने की जो है बात कर रहे हैं, जिस पर हो सकता है कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर हमें कंफर्मेशन भी मिल जाए। देखना इंटरेस्टिंग ये होगा कि आने वाले दिनों में इंडिया के अंदर फिल्म के थिएट्रिकल बिजनेस के ऊपर इस क्लैश का कितना बड़ा असर पड़ता है। तो देखा जाए तो फिर से prashanth neel एक बार अपनी फिल्म के साथ शाहरुख खान के साथ बॉक्स ऑफिस पर टकराने के लिए तैयार हैं। पिछली बार जब आए थे तब तो prashanth neel ही जीते थे, पर इस बार शाहरुख खान जिस पोजीशन में खड़े हैं उनकी फिल्म के बॉक्स ऑफिस परफॉर्मेंस को प्रेडिक्ट कर पाना, उनकी फिल्म के क्रेज को प्रेडिक्ट कर पाना बहुत ही मुश्किल है। तो कहीं ना कहीं इस बार जो है टक्कर बराबर की होने वाली है। देखते हैं बॉक्स ऑफिस पर कौन बाजी मारता है। हालांकि हम तो यही चाहेंगे कि दोनों ही फिल्में बॉक्स ऑफिस पर अच्छा परफॉर्म करें। वैसे आपका इस क्लैश पर क्या ओपिनियन है? क्या आप सही में चाहते थे ये क्लैश होना चाहिए? और आपको आज की डेट में क्या लगता है कि कौन सी फिल्म की ग्राउंड लेवल पर जो हाइप है वो ज्यादा है? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो दोस्तों सही तक था आज का वीडियो। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।